तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Allrounderreview पे। तो मैं हूं आपका अपना सचिन फैनी, हाजिर हूं आपके साथ एक नए वीडियो में। तो आज के वीडियो में बात करने से पहले वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ऐसे ही वीडियो मैं मेरे चैनल पे लाता रहता हूं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो आज हम बात करने वाले हैं टाटा की सेफेस्ट कार हैचबैक के सेगमेंट में टाटा की altroz के बारे में। अप्रैल 2023 में टाटा की जो altroz है वो icng Technology के साथ में इंडिया की थर्ड हैचबैक कार है, जिसमें आपको सीएनजी का ऑप्शन, company fitted सीएनजी का ऑप्शन मिलेगा। तो इसके बारे में आज वीडियो में हम बात करेंगे कि इसकी क्या प्राइस रहने वाली है, कभी ये लॉन्च होने वाली है, इंजन आपको क्या मिलेगा और फ्यूचर्स आपको जो पहले की altroz आती थी वैसे मिलेंगे या आपको फ्यूचर्स में भी कुछ एड ऑन किया गया है। तो वीडियो में आखिर तक ज़रूर बने रहे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इंजन की। आपको इसमें icng पावर्ड इंजन मिलेगा जो कि है 1.2 लीटर का थ्री सिलेंडर इंजन। आपको जो पेट्रोल इंजन है उसमें आपको छियासी बी एच पी और एक सौ तेरह एन एम का पीक टॉर्क मिलता था, लेकिन इसमें आपको जो सी एन जी पावर्ड इंजन है उसमें आपको स्वतंत्र बी एच पी और सत्तानवे एन एम का पीक टॉर्क जनरेट करेगा। आपको इसमें फर्स्ट एंड सेगमेंट, आपको इसमें ट्विन सिलेंडर सीएनजी सेटअप देखने को मिलेगा और जो गाड़ियां हैं उनमें आपको सिंगल सिलेंडर सीएनजी सेटअप देखने को मिलता था, लेकिन इसमें आपको टाटा के जो altroz है उसमें आपको ट्विन सिलेंडर सीएनजी सेटअप देखने को मिलेगा। और ये डायरेक्टली स्टार्ट होगी सीएनजी मोड में, जैसे कि टाटा की टिगोर और टियागो होती हैं। वेरिएंट्स की बात कर लें तो इसमें आपको चार वेरिएंट्स देखने को मिलेंगे, X C, X M plus, X Z, X Z plus आपको वेरिएंट्स देखने को मिलेंगे। अब बढ़ते हैं फ्यूचर्स की ओर। फ्यूचर्स में आपको सेवन इंच का टच स्क्रीन देखने को मिल जाएगा, एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले की कनेक्टिविटी के साथ में ये आपको देखने को मिलेगा। Digital driver display, voice active sunroof आपको देखने को मिलेगी और सिक्सटीन इंच के आपको एलॉय व्हील देखने को मिलेंगे। और हायर वेरिएंट में आपको स्टार्ट स्टॉप बटन देखने को मिलेगा, automatic climate control, rear AC vent, height adjustment driver seat आपको देखने को मिलेगी और लेदर सीट आपको देखने को मिल सकती हैं। फ्रंट सेंटर आपको आर्म रेस्ट देखने को मिलेगा। तो ये तो थे इसके फ्यूचर्स। और अब बात करते हैं सेफ्टी की। वैसे भी जो टाटा की कार होती है वो सेफ्टी में नंबर वन है और ये तो जो altroz है वो हैचबैक के सेगमेंट में सबसे ज़्यादा सेफ कार मानी गई है इंडिया की। इसने जो पहले altroz थी उसने N C A P global crash test में five star out of five star score किए थे और काफ़ी सेफ ये कार आपको सेफ्टी प्रोवाइड करती है और ये इंडिया की सेफेस्ट हैचबैक में भी काउंट की जाती है। इसमें आपको सेफ्टी के हिसाब से six airbag, A B S with E B D, vehicle stability control और आपको इसमें एडास भी अब की बार देखने को मिल सकता है।
अब बात कर लेते हैं इसके राइवल्स की। तो इसके राइवल्स में मारुति सुजुकी बलेनो और बलेनो का रीबेज वर्जन टोयोटा ग्लेंजा इसकी कॉम्पिटिटर इंडियन मार्केट में हो सकती है। तो अब बात करते हैं इसके प्राइस की और इसके लॉन्चिंग डेट की। तो इसका जो प्राइस है वो पेट्रोल इंजन से नब्बे हज़ार आपको ज़्यादा पे करना होगा, आपको अगर CNG company fitted CNG चाहिए तो। इसका जो स्टार्टिंग प्राइस है आठ लाख सत्तर हज़ार रहने वाला है और इसकी जो लॉन्चिंग डेट है वो इसी मंथ अप्रैल 2023 में आपको देखने को मिल जाएगी। अगर आप इस कार में इंटरेस्टेड हो तो प्री बुकिंग चालू है, आप प्री बुकिंग इसकी करा सकते हो। तो वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल All Rounder Review को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं किसी और नए वीडियो में, जब तक keep watching, keep supporting to All Rounder Review. धन्यवाद।